हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है इस वीडियो में। तो इस वीडियो में हम देखने वाले हैं किस तरह से हम डाउनलोड और इंस्टॉल करने वाले हैं HP LaserJet 1018 printer के ड्राइवर को, वो भी हमारे Windows 11 के पीसी या फिर laptop में। बहुत ही ज़्यादा सिंपल प्रोसेस है। तो चलिए अपने वीडियो की ओर। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम जाएंगे यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन में, वहां पे मैंने दो लिंक दे के रखी है, एक है मेगा की, दूसरी है google drive की। आप किसी भी लिंक के ऊपर क्लिक कर दीजिए। मैं मेगा के लिंक के ऊपर क्लिक कर रहा हूँ तो मेगा की लिंक मेरे सामने ओपन हो जाएगी। आप google drive की लिंक को भी क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पे आप डाउनलोड में जाइए और डाउनलोड एज अ जिप के ऊपर क्लिक कर दीजिए, तो ये जो फोल्ड फाइल्स है वो सारी डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगी। ज़्यादा बड़ी फाइल नहीं है, कुछ ही सेकंड्स का टाइम लगता है, कुछ सेकंड तक आप जरा वेट कीजिए। तो हमारा डाउनलोड कंप्लीट हो चुका है। ऊपर में जाएंगे, यहाँ पे डाउनलोड्स होगा और यहाँ पे शो इन अ फोल्डर होगा, शो इन फोल्डर के ऊपर क्लिक कर देंगे। इस वेबसाइट को मिनिमाइज कर लेंगे या फिर बंद कर लेंगे। इसे ड्रैग करके हम डेस्कटॉप के ऊपर लाएंगे और इसे क्लोज कर लेंगे। तो अब हम इसे एक्सट्रैक्ट करने वाले, राइट क्लिक करेंगे, एक्सट्रैक्ट ऑल के ऊपर जाएंगे, एक्सट्रैक्ट कर देंगे तो यह फाइल एक्सट्रैक्ट होकर डेस्कटॉप में आ जाएगी। एक विंडोज भी ओपन हो जाएगा, इसे बंद करेंगे। एक फोल्डर बन चुका है डेस्कटॉप में, उसके ऊपर डबल क्लिक करेंगे। इस फोल्डर के अंदर एक फोल्डर है, डबल क्लिक करेंगे और यहाँ पे हमारी सारी ड्राइवर्स की फाइल है और इन्हें हम मैन्युअली इंस्टॉल करने वाले हैं। बहुत ज़्यादा सिंपल तरीका होता है मैन्युअली इंस्टॉल करने का और रिलायबल होता है। तो स्टार्ट में जाएंगे, प्रिंटर्स एंड स्कैनर्स टाइप करेंगे, प्रिंटर्स एंड स्कैनर्स के ऊपर क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे हमें प्रिंटर्स एंड स्कैनर्स के अंदर ऐड अ printer और स्कैनर मिल जाएगा और यहाँ पे ऐड अ डिवाइस मिल जाएगा। ऐड अ डिवाइस के ऊपर आप क्लिक कर दीजिए तो कुछ ही सेकंड्स में हमें एक नया ऑप्शन यहाँ पे मिल जाएगा, उसके ऊपर हमें क्लिक करना है। The printer that I want isn't listed, add manually, तो ऐड मैन्युअली के ऊपर क्लिक करना है, इसे मिनिमाइज कर देना है। यहाँ पे ऐड printer में बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। हमें जाना है लास्ट ऑप्शन में ऐड लोकल printer और network printer with manual settings, इसे सेलेक्ट करना है, नेक्स्ट के ऊपर जाना है। तो पोर्ट, पोर्ट इस सारे इंस्टॉलेशन का मेन पार्ट है, तो पोर्ट को हमें बराबर सेलेक्ट करना पड़ता है। उसके लिए हम यहाँ पे क्लिक करेंगे और अगर आपको यहाँ पे HP printer, HP printer device, HP का कुछ भी मिलता है तो उसे सेलेक्ट करना है। अगर नहीं मिलता तो नेक्स्ट ऑप्शन है यूएसबी, यूएसबी 001, 002, 003, 004, कौन सा भी यूएसबी होगा उसे सेलेक्ट कर दीजिए और नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देंगे। यहाँ वो डिस्क में जाएंगे, ब्राउज में जाएंगे, डेस्कटॉप के ऊपर जाएंगे, यहाँ पे हमारा फोल्डर है उसको डबल क्लिक करेंगे, इसके अंदर एक फोल्डर है उसको डबल क्लिक करेंगे, यहाँ पे एक की printer की फाइल है उसे सेलेक्ट करेंगे, ये printer की ड्राइवर की फाइल है इसे सेलेक्ट करेंगे, ओपन कर लेंगे, ओके कर लेंगे। तो यहाँ पे बहुत सारे printer है, उसमें से 1018 को सेलेक्ट करेंगे, नेक्स्ट को जाएंगे। यहाँ पे printer का नाम आएगा, आप नाम बदलना चाहते हो तो बदल सकते हैं, मैं नहीं बदलूंगा। नेक्स्ट के ऊपर जाएंगे तो ये printer कुछ ही सेकंड्स में इंस्टॉल हो जाएगा। तो हो चुका है इंस्टॉल। अगर आप यहाँ पे नेटवर्क में शेयर करना चाहते हो इस printer को तो नीचे वाला ऑप्शन, अगर नहीं शेयर करना चाहते हो तो do not share this printer का ऑप्शन सेलेक्ट कीजिए। नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे। अगर आप printer टेस्ट पेज लेना चाहते हो तो printer टेस्ट पेज के ऊपर क्लिक कीजिए या फिर फिनिश के ऊपर आप क्लिक कर दीजिए। इसके बाद हमें क्या करना है, हमें जाना है स्टार्ट में, यहाँ पे पावर में जाना है और इस मशीन को रिस्टार्ट करना है। रिस्टार्ट करना मशीन बहुत ही आईएमपी है इस इंस्टॉलेशन में। मशीन रिस्टार्ट होने के बाद हम चेक करने वाले हैं हमारा printer प्रॉपर्ली install हुआ है या नहीं। उसे चेक करने के लिए हम जाएंगे स्टार्ट में, यहाँ पे प्रिंटर्स एंड स्कैनर्स टाइप करेंगे, प्रिंटर्स एंड स्कैनर्स के ऊपर क्लिक कर देंगे। प्रिंटर्स और स्कैनर्स के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पे हमें मिलेगा HP LaserJet 1018। इसका मतलब है हमारा printer प्रॉपरली install हो चुका है हमारे Windows 11 PC या फिर laptop में। तो दोस्तों ये सिंपल तरीका था इस printer को download और install करने का। तो दोस्तों इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। इस वीडियो को लाइक कीजिए, share कीजिए, कमेंट कीजिए और इस चैनल को subscribe करना तो कतई मत भूलिए। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।